Hello guys, welcome back to Motonest India. मैं शुभजीत, आपका होस्ट, आपका दोस्त। आज मैं आया हूँ Dream Wheels में Aprilia Storm one twenty five C C scooter का रिव्यू करने। तो कोई भी जानकारी चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शोरूम का फोन नंबर, एड्रेस, डिटेल्स दिया हुआ है। मल्टी ब्रांड यहाँ पे आप लोगों को प्रोवाइड करता है शोरूम, तो प्लीज कांटेक्ट कर लीजिए। तो चलिए रिव्यू स्टार्ट करते हैं। एप्रिलिया का एक शोरूम प्राइस है वन लाख सेवेंटीन थाउजेंड। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज हम लेके आए हैं आप लोगों के लिए ऑफ रोड स्कूटर जो हाई पावर हाई माइलेज के साथ आता है, वो है Aprilia Storm one twenty five C C B S six वाला मॉडल। तो आज हम रिव्यू करेंगे डिस्क वाला वेरिएंट में, और ये स्कूटर आता है दो वेरिएंट में, एक ड्रम वाला वेरिएंट, एक डिस्क वाला वेरिएंट। तो आज हम लोग डिस्क वाला वेरिएंट में रिव्यू करेंगे और कलर है येलो कलर, आप लोग देख ही सकते हैं। बहुत ही स्टाइलिश ग्राफिक्स के साथ लॉन्च किया है। क्या माइलेज देता है, क्या परफॉर्मेंस है, ऑफ रोड के लिए कितना अच्छा है, ऑन रोड के लिए कितना अच्छा है स्कूटर, तो सभी का एक डिटेल्स रिव्यू करूंगा आज मैं। और क्या क्या नया न्यू फीचर्स कंपनी ने प्रोवाइड किया है और आप लोगों को स्कूटर क्यों खरीदना चाहिए, आप लोग क्या एक्स्ट्रा मिलेगा इस स्कूटर में, तो सब कुछ एक डिटेल्स में मैं बोलूंगा। तो फुल वीडियो को आप लोग देखिए। चैनल में नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए। और कोई भी जानकारी चाहिए तो प्लीज कमेंट बॉक्स पे आप लोग लिख के मुझे सेंड कीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्या क्या कलर मिलता है, क्या क्या परफॉर्मेंस देता है स्कूटर और क्या क्या नया स्पेक के साथ आया है, तो प्लीज स्किप मत कीजिए, फुल वीडियो को देखिए। यहाँ पे आपको स्पोर्टी मिरर के साथ ब्लैक फिनिश का आता है। ऊपर में आपको ब्लैक मैट ब्लैक का वाइजर आता है एप्रिलिया का ब्रांड के साथ, जो व्हाइट कलर का स्टिकरिंग के साथ आता है। इंडिकेटर आप लोगों को हेलोजन मिल जाता है जो मैट टेक्सचर का ग्लास के साथ आता है। बॉडी पार्ट में हम लोग देखें तो यहाँ पे कुछ एप्रिलिया स्टॉर्म ने यहाँ पे दिया हुआ है एडवेंचर डिजाइन, जो ब्लैक एंड येलो सेट के साथ आता है। एंड फुल डिजाइन ही यहाँ ने कंपनी ने मैट के साथ टेक्सचर के साथ प्रोवाइड कर रहा है, जो एक एडवेंचरस एंड माउंटेन वाला फील है, तो इस गाड़ी में वो दिखाई देता है, जो बहुत ही अच्छा लुक्स देता है बॉडी में। टेक्सचर डिजाइन यहाँ पे पूरा ही शेप में टेक्सचर डिजाइन एप्रिलिया ने दिया हुआ है।
एंड नया ग्राफिक्स के साथ। जो ट्विन कलर का ग्राफिक्स कॉम्बिनेशन है वो बहुत ही अच्छा लुक्स देता है गाड़ी को। जो ऑफ रोड वाला फील है वो आप लोगों को यहाँ पे दिखाई देगा। हेडलाइट यहाँ पे आप लोगों को हेलोजन मिल जाता है विथ टेक्सचर डिजाइन के साथ। यहाँ पे आप लोगों को एस आर वन सिक्सटी का जो मॉडल है एप्रिलिया का, उस मॉडल का सिमिलर ही छोटा वर्जन यहाँ पे कंपनी आप लोगों को दे रहा है Storm one twenty five. यहाँ पे आप लोगों को मिल जाता है टेलीस्कोपिक हाइड्रोलिक सस्पेंशन जो मैट ब्लैक के साथ आता है। मडगार्ड भी यहाँ पे आप लोगों को स्टाइलिश शेप का मिल जाता है जो ब्लैक कलर का आता है। नया शेप का एलॉय व्हील्स यहाँ पे आप लोगों को कंपनी प्रोवाइड कर रहा है। ऑफ रोड का स्कूटर है, इसीलिए इसका टायर भी आप लोगों को ऑफ रोड टेक्सचर डिजाइन के साथ प्रोवाइड कर रहा है कंपनी। यहाँ पे आप लोगों को ब्लैक व्हील्स के साथ दो सौ मिलीमीटर का डिस्क ब्रेक कंपनी प्रोवाइड करता है। सी बी एस टेक्नोलॉजी जो डुअल ब्रेकिंग सिस्टम है, एक सौ बीस बाई अस्सी का बारह इंच का यहाँ पे टायर कंपनी प्रोवाइड कर रहा है जो हेवी ग्रिप के साथ आता है। जो ऑफ रोडिंग फीलिंग है उसका जो लुक्स है वो यहाँ पे भरपूर देता है। जो बहुत ही स्टाइलिश शेप के साथ ये स्कूटर डिजाइन किया हुआ है स्कूटर का। आप लोग देख ही सकते हैं बहुत ही अच्छा शेप के साथ यहाँ पे दिखाई दे रहा है स्कूटर। तो कुछ राइट साइड से स्कूटर का डिजाइन आप लोगों को कुछ ऐसा लगेगा। नीचे में आपको फुट में आपको एप्रिलिया का ब्रांड दिखाई देगा जो ब्लैक के ऊपर व्हाइट कलर का स्टिकरिंग किया हुआ है। अभी लेफ्ट साइड में आपको high beam low beam passing का switch, left right indicator and horn का स्विच आप लोगों को प्रोवाइड कर रहा है कंपनी। यहाँ पे आपको सेल्फ का स्विच एप्रिलिया का ब्रांड के साथ ब्लैक एंड रेड कॉम्बिनेशन के साथ की मिल जाता है। यहाँ पे आप लोगों को सेमी डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल जाता है जो लेफ्ट साइड में एनालॉग एंड राइट साइड में रेड कलर के साथ डिजिटल। यहाँ पे आपको engine, fuel indicator, left right indicator and mode and trip one trip two company यहाँ पे प्रोवाइड कर रहा है। ओडोमीटर फुल्ली डिजिटल होता तो और भी देखने में बढ़िया डिजाइन लगता एंड मैट टेक्सचर के साथ यहाँ पे बॉडी आता है। अभी हम लोग इग्निशन साउंड कैसा है वो सुन लेते हैं।
इग्निशन साउंड आप लोगों को कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में मेरे साथ शेयर कीजिए। यहाँ यहाँ पे बैक कैरी करने का हैंगिंग दिया हुआ है, फ्यूज का यहाँ पे बॉक्स दिया हुआ है, फुटरेस्ट कुछ इस तरह का आप लोगों को मिल जाता है टेक्सचर डिजाइन के साथ। आप लोग प्रोफाइल देख ही सकते हैं साइड प्रोफाइल से गाड़ी का। यहाँ पे रियर का आपको फुटरेस्ट मिलेगा मेटल का ब्लैक फिनिश के साथ, बहुत ही अच्छा स्टाइलिश डिजाइन के साथ आता है। एंड साइड प्रोफाइल से आप लोग देख ही सकते हैं एक माउंटेन टेक्सचर वाला जो ब्लैक फिनिश है वो पूरा स्टॉर्म में दिया हुआ है। थ्री we take का यहाँ पे इंजन आप लोग को मिल जाता है। कॉम्पैक्स का भी यहाँ पे एक स्टिकरिंग दिया हुआ है ब्लैक कलर का। इंजन यहाँ पे कंपनी एक सौ चौबीस सीसी का इंजन प्रोवाइड करता है, number one cylinder, max power जो जनरेट करता है nine point four B H P, seven thousand two fifty का R P M and max torque यहाँ पे nine point nine R P M six two five zero का प्रोवाइड करता है। वाल्व पर सिलेंडर थ्री है। Fuel injection and air cool technology यहाँ पे कंपनी देता है। Self start. S R one sixty में चौदह इंच का टायर मिलता था, यहाँ पे आपको बारह इंच का टायर मिलेगा। हाइड्रोलिक सस्पेंशन मिल जाएगा ड्रम ब्रेक के साथ। पीछे का tyre one thirty by twelve eighty का ट्वेल्व इंच का टायर प्रोवाइड कर रहा है टेक्सचर के साथ। And kick and self start यहाँ पे प्रोवाइड कर रहा है कंपनी। प्रीमियम क्वालिटी का यहाँ पे सीट प्रोवाइड करता है डबल टेक्सचर के साथ, जो स्ट्रिच बहुत ही प्रीमियम लुक यहाँ पे देता है। स्टोरेज यहाँ पे जो फ्यूल टैंक है वो आप लोगों को सिक्स लीटर का फ्यूल टैंक यहाँ पे मिल जाता है। ये फ्यूल टैंक इनर में ना होकर बाहर में होता तो और भी बहुत बढ़िया होता गाड़ी का। यहाँ पे आप लोगों को ग्यारह लीटर का स्टोरेज मिल जाता है। यू एस बी केबल का फैसिलिटी यहाँ पे नहीं मिलेगा आप लोगों को। ब्लैक कलर का यहाँ पे आप लोगों को ग्रैब हैंडल मिल जाता है हेलोजन ट्रेल लैंप के साथ। यहाँ पे एल ई डी का आप लोगों को फीचर्स नहीं मिलेगा। इंडिकेटर भी आप लोगों को हेलोजन का ही मिलेगा। जो ऑफ रोड का फीलिंग है वो पूरा स्टॉर्म में दिया हुआ है ब्लैक एंड येलो के साथ। यहाँ पे आप लोगों को प्लास्टिक का मडगार्ड मिल जाता है। कार वेट आप लोगों को मिल जाता है एक सौ अठारह केजी का, व्हील बेस तेरह सौ पैंसठ एम एम का, ग्राउंड क्लियरेंस एक सौ तीस एम एम का। सिक्स कलर के साथ एक गाड़ी प्रोवाइड करता है। गाइस प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, चैनल में नए हैं तो बेल बटन को प्रेस कीजिए। नया नया बाइक स्कूटर का रिव्यू मैं लाता रहूंगा, तो चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड कमेंट कीजिए।